नमस्कार, आज हम कर रहे हैं raskhan के द्वारा रचित sawaiye। इस sawaiye में raskhan जी क्या कहते हैं? कहते हैं कि मानुष हो तो वही रस खानी, बसों ब्रज गोकुल गांव की ग्वारन। कि हे भगवान, हे कृष्ण भगवान, यदि मुझे मनुष्य बनाओ तो ऐसा बनाना कि मैं गोकुल के गांव का ग्वाला बन करके रहूं। अन्य पंक्तियों में फिर वो कहते हैं, जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मंझारन। कि हे ईश्वर, यदि मुझे पशु बनाओ तो ऐसा पशु बनाना कि मैं नंद की गायों के बीच में चरूं। उनकी भक्ति इतनी है कि वो कहते हैं कि मैं मुझे गाय बनाना जो मैं आपके द्वारा चराई गई गायों के बीच में रहूं। पाहन हो तो वही गिरी, कोचू कियो हरिछत्र पुरंदर धारण। पाहन यानी पत्थर, गिरी यानी पहाड़, हरिछत्र यानी ईश्वर कृष्ण, पुरंदर यानी इंद्र। कहते हैं कि यदि मुझे पत्थर बनाओगे तो वह पत्थर बनाना जो तुमने हाथ में धारण किया था जब बहुत तेज बारिश आ गई थी और इंद्र भगवान नाराज हो गए थे, उस समय पर जो तुमने पर्वत धारण किया था, पत्थर बनाओ तो मुझे उसका कोई पत्थर बनाना। जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी फूल कदम्ब की डारन। अगर मुझे पक्षी बनाओ तो कालिंदी कुल यानी यमुना नदी का किनारा, उस पे कदम्ब वृक्ष की शाखाओं पर बैठाना। यानी कि जहाँ तुमने खेला कूदा है कालिंदी के नदी के तट के किनारे जहाँ तुम रहते हो, तो मुझे वहाँ का पक्षी बनाना जहाँ पर मैं कदम्ब के वृक्ष की डाल पर बैठूं। फिर वह कहते हैं, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहु पुर को तजटारो। मैं इस लकुटी और कामरिया यानी लाठी और कंबल पर तीनों लोक, तीनों लोक यानी आकाश, पाताल और पृथ्वी को त्याग सकता हूँ। आठों सिद्धि नौ निधि के सुख नंद की गाय चराई बिसारों। यदि मुझे नंद बाबा की गाय चराने को मिल जाए तो मैं आठ सिद्धि, आठ सिद्धि और नौ निधि के सुख। दुनिया में कितनी सिद्धियां होती हैं? आठ प्रकार की सिद्धियां होती हैं और नौ प्रकार के सुख होते हैं। उन सबको मैं न्योछावर कर दूंगा, त्याग दूंगा। यानी जितने भी दुनिया में सुख सुविधाएं हैं मैं सभी को त्याग दूंगा यदि मुझे गाय चराने का सुख मिल जाए नंद की।
फिर कहते हैं, रसखान कबऊ इन आँखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। कि हे ईश्वर, मुझे ऐसा बना दो कि मैं अपनी आँखों से ब्रज के बाग बगीचे और तालाब देखता रहूं। कौटिक एक कल धौत के धाम करिल के कुंजन ऊपर बारों। करिल के कुंजन यानी कांटेदार झाड़ी, वारों यानी न्योछावर करना। कहते हैं कि मैं कौटिक यानी करोड़ों, कल धोत यानी महल, कि मैं करोड़ों रुपए के महल भी न्योछावर कर सकता हूँ यदि मुझे श्री कृष्ण के साथ खेलने और उनके साथ गाय चराने का मौका मिल जाए। मोर पखा सिर ऊपर राखे हों, गुंज की माल गले पर होंगे। कहते हैं कि मोर पंख और उसके जो गुंज की माल है, एक घुंघची होती है, उसकी माला जो है उन्होंने धारण कर रखी है गले में। ओढ़ी पीतम्बर लई लकुटी बन गोधन ग्वारिन संग फिरूंगी। उन्होंने पीले वस्त्र ओढ़े हुए हैं, पहने हुए हैं और कंबल हाथ में ले रखा है और घुंघचों से बनी माला को भी धारण कर रखा है। ऐसे श्री कृष्ण की भांति ही हाथ में लाठी लेकर के ग्वालों और ग्वालिनों के साथ जंगल में गायों के पीछे भी घूम लेंगे। रसखान कहते हैं कि गोपिका अपनी सखी से पुनः कहती है कि तुम्हारी कसम मुझे श्री कृष्ण बहुत अच्छे लगते हैं। भाव तो वो ही मेरो रसखानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरूंगी। कह रही हैं कि मैं श्री कृष्ण के साथ सभी स्वांग कर लूंगी, यानी मुझे कुछ भी करना पड़े। या मुरली मुरलीधर की अधरान, जो ये बंसी है और श्री कृष्ण अपने अधरों पे धारण करते हैं, जो बंसी है वो श्री कृष्ण अपने होठों पर धारण करते हैं, इस मुरली को अपने होठों पर मैं धारण नहीं करूंगी। गोपिका क्या कहती है कि मोर मुरली जो है मेरी दुश्मन है। दुश्मन क्यों है? क्योंकि श्री कृष्ण मुरली बजाते हैं और गोपिका नहीं चाहती है कि श्री कृष्ण किसी और के हों। तो वह कहती है कि इस मुरली को मैं खुद धारण नहीं करूंगी, कभी भी नहीं बजाऊंगी। काननी दई अंगुरी रही बो जदही मुरली धुनी मंद बजही। गोपिका कहती है कि जब श्री कृष्ण मंद मंद ध्वनि में मुरली बजाएंगे तब मैं अपने कानों में अंगुली डाल लूंगी ताकि मुझे बांसुरी की आवाज़ ही ना सुने।
कानन यानी कानों में, धुनी यानी धुन, मंद यानी धीरे। मोहनी ताननी सौर सिखानी अट चढ़ी गोधन गे है तो गे है। कहती है कि रस के सागर यानी श्री कृष्ण अट्टालिका पर चढ़कर मधुर तान से गोधन राग में गीत गाते हैं। मैं तो ब्रज के सभी लोगों को पुकार पुकार कर कहती हूँ कि कल को कोई कितना भी समझाए, किंतु मैं श्री कृष्ण के मुख की मधुर मुस्कुराहट को नहीं संभाल पाऊंगी। यानी कि तेरी कहों से गरे ब्रज लोगनी काले को कितनो समझाई, माई रिवा मुख की मुस्कानी संभारे न जाई न जही न जही। यानी कि गोपी क्या कहती है कि मैं श्री कृष्ण की मुस्कान पर मोहित हो गई हूँ, लोग मुझे कुछ भी कह लें, मैं अपने आप को नहीं संभाल पाऊंगी। यहाँ पर गोपिका जो है मधुर मुस्कान देख करके प्रभावित हो गई है। इस प्रकार से raskhan जी का लिखा हुआ यह सवैया, इसमें छंद का प्रयोग किया गया है और श्री कृष्ण की मुरली की मधुरतान और मंद मंद मुस्कान का सजीव चित्रण यहाँ पर किया है। गोपिका श्री कृष्ण की मुरली की मधुर ध्वनि से अत्यंत प्रभावित है और जब वह सुनती है तो उसे अपने आप को रोकने की क्षमता उसमें नहीं होती है और वह कहती है कि मैं तो अपने कानों में उंगली रख लेती है और ऐसा करने से उसे मुरली सुने ही नहीं सुनेगी नहीं तो वह कृष्ण के पास भी नहीं जाएगी। वह कह रही है कि अगर मैं कृष्ण के पास जाऊंगी तो कोई मुझे कितना भी समझा ले, मैं अपने आप को नहीं रोक पाऊंगी और उनकी मुस्कान पर मोहित हुए बिना मैं नहीं रह पाऊंगी। क्लास 9, 10, 11, 12th और इकोनॉमिक्स, Hindi, इंग्लिश के सभी चैप्टर्स के लिए आप हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं। Thank you for watching.